Hello students, class third. बच्चों आइए आपकी मैथ की क्लास स्टार्ट करते हैं। मैथ में हमारा मल्टीप्लाई का टॉपिक चल रहा था और आज हम करेंगे पेज नंबर 69, जहां पर हमारे प्रॉब्लम सम्स दे रखे हैं। देखो नंबर वन प्रॉब्लम सम है। प्रॉब्लम सम क्या होते हैं, वहां पर आपको स्टेटमेंट लिखकर उसको सॉल्व करना होता है। गरिमा परचेज 25 नोटबुक्स। गरिमा ने कितनी नोटबुक्स परचेज करी है? 25। कॉस्टिंग रुपीज 14 ईच। ईच का मतलब होता है एक, ठीक है। एक बुक की कॉस्ट कितनी है? 14 रुपीज और उसने परचेज कितनी करी है? 25। How much amount did she pay? उसने कितना अमाउंट पे करा। जहां पर आपको किसी एक का आपका अमाउंट बताया, जैसे यहाँ पर है ना, एक का बताया है और 25 नोटबुक्स का अमाउंट पूछा है। आपसे यही पूछा है ना, उसने टोटल कितना पे करा, तो उसने 25 नोटबुक्स परचेज करी है तो 25 नोटबुक्स की अमाउंट पे करेगी वो। तो आपको वन नोटबुक का अमाउंट बता दिया है। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, जहां ज्यादा का पूछा है और कम मतलब एक का बताया है, वहां पर हमें क्या करना होता है, मल्टीप्लाई। अब देखो मल्टीप्लाई आप कैसे करेंगे, पहले स्टेटमेंट लिखेंगे, नंबर ऑफ नोटबुक परचेज्ड, कितनी नोटबुक परचेज करिए, 25। Costing of each notebook, costing of each का मतलब मैंने बताया ना अभी, ईच का मतलब होता है एक, है ना। एक नोटबुक की कॉस्ट कितनी है, 14 रुपीज। टोटल अमाउंट पेड, अब उसने कितना अमाउंट पेड करा। अब आप सोचोगे कि मैं ये तो डबल वाले ही जो मैंने आपको मल्टीप्लाई सिखा चुकी हूँ। आप क्या करेंगे, कॉपी में जब स्टेटमेंट लिखेंगे तो साइड में देखो ऐसे लाइन बनी होती है ना कॉपी में, और नई भी बनी हो तो आप साइड में जो आपका स्केल होता है उतने के बराबर एक लाइन खींच लेंगे साइड में, ठीक है। वहां पर आप इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व कैसे करेंगे मीन्स यहाँ पर मैंने डायरेक्टली आपको दे दिया, यहाँ आपको आंसर लिखना है कैसे। पहले हम यहाँ रफली करके देख लेंगे। यही साइड में हमने लिखा 25, उसमें 14 का मल्टीप्लाई करना है। हमेशा जो छोटी डिजिट होगी वो नीचे आएगी, ठीक है। मल्टीप्लाई करेंगे कैसे, पहले 4 का मल्टीप्लाई, फोर फाइव जा ट्वेंटी, टू फोर टू जा एट और टू टेन हो गया। यहाँ पर हम क्या लगाएंगे, क्रॉस, ठीक है। फिर 1 का मल्टीप्लाई करेंगे, 1 का 5 में करा 5 और 2 में करा 2। अब इसको ऐड कर लेंगे 0 5 3, तो हमारा टोटल अमाउंट कितना आ गया, 350 रुपीज। तो यहाँ पे डायरेक्टली हम आंसर लिख देंगे, ठीक है।
Three hundred fifty rupees. Clear? तो आप यहाँ साइड में रफ वर्क करेंगे, यहाँ पर पूरा सम सॉल्व करके जो आपका आंसर होगा वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। आपको इस तरीके से करना है, ठीक है। अब चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in a school there are twelve classes. School में कितनी क्लासेस हैं? ट्वेल्व क्लासेस हैं। ईच क्लास, ईच का मतलब समझ में आ गया ना, एक क्लास में each class has forty five students. एक क्लास में कितने students हैं? Forty five. How much students are there in a school? अब टोटल school में कितने students हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्लासेस दी है, इसलिए हमने यहाँ पर क्लासेस लिख दिया है, ठीक है। वैसे आपको अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी छोटी डिजिट जो है वो नीचे ही आएगी। Number of total classes equal to twelve, number of students in each class forty five, total students in school, हमें school में टोटल students बतानी है, मतलब एक रूम में आपके फोर्टी फाइव students हैं तो ट्वेल्व रूम में आपके कितने students होंगे। तो क्या करेंगे, यहीं पर साइड में करके देख लेंगे, इसको हम रब भी कर सकते हैं बाद में, है ना। तो फोर्टी फाइव में ट्वेल्व का मल्टीप्लाई कर देंगे, टू फाइव जा टेन, वन कैरी, टू फोर जा एट और वन नाइन। फिर यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन लगेगा, वन की टेबल बढ़ेंगे तो फाइव और फोर, तो हमारा आंसर आएगा नाइन में फाइव को प्लस करा फोर्टीन, टोटल आंसर आया हमारा फाइव हंड्रेड फोर्टी। तो यहाँ पे डायरेक्टली हम आंसर लिख देंगे फाइव हंड्रेड फोर्टी। क्या है ये five hundred forty students? Total school में students कितने हो गए? फाइव हंड्रेड फोर्टी। ठीक है, क्लियर। अब चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। यहाँ पर है nine books are prescribed in class third of your school. मतलब आपकी क्लास थर्ड में आपके school में कितनी बुक्स प्रिस्क्राइब करी गई हैं? नाइन बुक्स। ठीक है। There are thirty eight students in the class और टोटल क्लास में कितने बच्चे हैं? Thirty eight. How many books are there with all the students? एक बच्चे को कितनी बुक्स मिलेंगी? नाइन। तो यहाँ पर हमें पूछा है कि एक बुक बच्चे के लिए नाइन बुक्स हैं तो थर्टी एट students है टोटल, तो कितनी बुक्स वहां पर चाहिए? तो यहाँ पर देखो नंबर को हम शॉर्ट में ऐसे लिख देते हैं, number of books prescribed in class third कितनी है? Nine. Number of total students in class कितनी है? Thirty eight. Total books with all students कितने होंगे? तो यहाँ पर देखो हम मल्टीप्लाई ऐसे कर देंगे, यहाँ पर आप थर्टी एट ऊपर ये वाले स्टेटमेंट ऊपर लिख सकते हैं, थर्टी एट में नाइन का मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन एट जा सेवेंटी टू, सेवन कैरी, नाइन थ्री जा कितने हो गए? ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में सेवन को ऐड करा twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four.
कितना हो गया हमारा? थ्री हंड्रेड फोर्टी टू। तो इसको ऐसे ही हम यहाँ पर आंसर में मेंशन कर देंगे, ठीक है। ऐसे ही नंबर फोर क्वेश्चन है, there are one hundred seventy five pages in a book. एक बुक में कितने पेजेस हैं? वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव पेजेस। पहले पढ़ा करो ध्यान से क्वेश्चन को। Each page has twenty eight lines. Each page मतलब एक पेज में कितनी लाइंस हैं? ट्वेंटी एट लाइंस हैं। How many lines are there in a book? अब टोटल हमें पूरी बुक में लाइन बतानी है, तो एक पेज की लाइन बता दी है आपको कितनी है, ट्वेंटी एट लाइंस। तो अब आपको टोटल बतानी है, टोटल पूरी बुक में कितनी लाइंस है। तो देखो number of total pages in a book, total page कितने हैं? One hundred seventy five. Number of lines in each page twenty eight, total lines in a book. अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई करके देख लेंगे। ट्वेंटी एट मल्टीप्लाई करेंगे, एट फाइव जा फोर्टी फोर कैरी, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में फोर को ऐड करा सिक्सटी सिक्स कैरी, एट वन जा एट और सिक्स फोर्टीन, ठीक है। फिर मल्टीप्लाई का साइन लगाया, फिर उसके बाद में टू फाइव जा टेन, वन कैरी, टू सेवन जा फोर्टीन और one fifteen, one carry, two one जा टू और वन थ्री। तो हमारा टोटल आंसर कितना आया? फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड, ठीक है। आप इसको रब भी कर सकते हैं, ये नहीं सोचे कि इस दूसरे क्वेश्चन के सामने आ जाए, लेकिन आप तो एक ही क्वेश्चन उतारेंगे ना, ठीक है। तो यहाँ पर हम सॉल्व करके यहाँ सीधा आंसर लिख सकते हैं। यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन लगाएँगे, ठीक है बच्चों, क्लियर। इस तरीके से ही मैंने आपको प्रॉब्लम सम्स करके दे रही हूँ, आप इनको समझ के करना, ये नहीं है कि ओनली आप नोट डाउन करे जा रहे हैं देख देख कर, ठीक है। अब इसके बाद एक काम और दे रही हूँ मैं आपको, मैं आपको लास्ट टाइम पेज नंबर सिक्सटी थ्री तक करा चुकी थी, ठीक है। अब पेज नंबर सिक्सटी फोर और सिक्सटी फाइव पर यहाँ पर सम्स दिए हुए हैं, ठीक है। ये आपको खुद सॉल्व करनी है और बुक में फिल करनी है, ठीक है। पेज नंबर सिक्सटी फोर पर वन से और पेज नंबर सिक्सटी फाइव तक ट्वेंटी, ये आपको बुक में ही सॉल्व करनी है। अब आप सोचोगे कि मैम यहाँ पर टू डिजिट वाले दे रखे हैं, ये हम बुक में यहाँ पर कैसे करें। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि कॉपी में जैसे मैंने स्टेटमेंट वाले सम बताए हैं कि हम साइड में रफली वर्क करा, जो आंसर आया वो हमने यहाँ फिल कर दिया। इस तरीके से आप ये सम एक रफ कॉपी ले लेंगे, उस पर एक एक सम सॉल्व करते जाएँगे और उसका आंसर जो आएगा वो अपनी बुक में फिल करते हुए जाएँगे, ठीक है। इस तरीके से आपको वन टू ट्वेंटी ये जो सम है ये आपको अपनी बुक में खुद करने हैं बच्चों। जितनी ये प्रैक्टिस आप खुद करोगे इतना अच्छा है ना। अब तक मैं आपको सॉल्व करके दे, देती आई हूँ, अब ये आप खुद करोगे, ठीक है।
बाकी जो स्टेटमेंट वाला मैं वर्क दे रही हूँ वो आप कॉपी में करोगे, ये वाला वर्क आप अपनी बुक में करोगे। क्लियर? और इसके बाद ठीक है, एक वर्क मैं आपको भेजूंगी क्या, 11 टू 20 तक टेबल्स। ठीक है, 11 टू 20 तक टेबल्स आपको लर्न करनी है। आप फाइव फाइव करके लर्न कर लेंगे, आपको 10 तक सभी को आती है। अब 11 टू 15 करेंगे पहले, फिर 15 टू 20 करेंगे। जब आप सम आगे आगे करेंगे तो आपको टेबल भी लर्न होनी चाहिए ना, आगे मल्टीप्लाई भी और आ, आ सकते हैं या डिवाइड है, तो सब में हमें टेबल लर्न होनी चाहिए। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही। Thank you.